कैसा हुआ ज़िंदगी का सिलसिला कैसे शुरू हुआ प्रतापगढ़ के कुछ किस्से बता दीजिए वहाँ से शुरुआत करते हैं।
दरअसल ज़िंदगी में बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग करके एक एक कदम आगे बढ़ाते हैं। मेरी ज़िंदगी में सब कुछ बेतरतीब सा था। वालिद साहब चाहते थे कि मैं doctor बनूं और इंटरमीडिएट के दौरान मुझे समझ में आया कि ये मेरी दुनिया नहीं है, मेरी दुनिया कहीं और है।
क्योंकि मेढक नहीं काट पाएँगे इसीलिए।
<laughs> हाँ, मतलब एक अंदर से लगा कि नहीं मुझे शायरी पसंद है।
अच्छा।
मैं मुशायरों में, कवि सम्मेलनों में जाता था सुनने के लिए, तो लगता था कि नहीं यार ये अपनी दुनिया है।
हम्म।
और वो दौर वो था कि जब शायरी और कविता करने वाले इंसान को समाज में माना जाता था कि मतलब ये तो गया हाथ से, लड़का हाथ से निकल गया।
हम्म हम्म।
तो वहाँ पैसे नहीं थे, तो हर माँ बाप सोचता है कि उसका बेटा जो है वो एस्टेब्लिश हो, ज़िंदगी में कामयाब हो।
सही बात है।
तो उन्हें ये लगता था कि नहीं ये कामयाबी वाली दुनिया तो ये नहीं है।
हम्म।
फिर मैंने थोड़ा सा घर में जिसको कहते हैं ना कि थोड़ी बगावत की और Allahabad University आ गया पढ़ने के लिए।
चलिए।
वो ज़िंदगी का एक बहुत टर्निंग पॉइंट था। वालिद साहब नहीं भेजना चाहते थे क्योंकि मैं परिवार में बड़ा था, तो पिता जो है गाँव में आज भी बड़े बेटे को सोचते हैं कि हमारे आसपास रहे तो ज़्यादा अच्छा है।
अरे।
इलाहाबाद वहाँ से साठ सत्तर किलोमीटर दूर है, पहली बार शहर बाहर निकल के आया, तो वो एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट और फिर वहाँ आकर के एक बड़ा प्लेटफॉर्म, जाहिर सी बात है।
क्या उसने आपको बदला एज ए इंसान?
हाँ, यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं। जो मैं चाहता था वो करने के लिए एक बड़ा कैनवस मिला।
हम्म।
वहाँ लिटरेरी माहौल था, अलग अलग तरह के कंपटीशन होते थे, पता चल रहा है डिबेट के कंपटीशन हो रहे हैं, Poetry का कंपटीशन हो रहा है, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और बच्चों का भी एक जो मतलब साथ मिला, साथ के पढ़ने वाले लड़कों का, लड़कियों का, वो बहुत खूबसूरत था।
हम्म।
उनमें literature था। और चूँकि उसी यूनिवर्सिटी में फिराक गोरखपुरी, हरिवंश राय बच्चन, महादेवी वर्मा, बड़े बड़े लोग, बहुत बड़ा बड़ा नाम, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज़ अहमद फैज़ ने नज़में पढ़ी हों, तो वो सब बहुत लुभाता था।
हम्म। बहुत बड़ी लेगेसी है बहुत बड़ी लेगेसी है। हाँ।
वो जो बरगद का एक पेड़ है जो सिंबल है उस यूनिवर्सिटी का, उसकी छाँव में बैठते थे, तो वहाँ बैठ के जब हम अपने दोस्तों के साथ शायरी पे बात करते थे तो ऐसा लगता था कि अंदर कुछ फील आ रहा है उन शायरों वाला।
आ रहा है। हम्म।
तो उसने चेंज कर दिया। फिर मुशायरों में सक्रिय हुआ, कवि सम्मेलनों में। मैं hindi literature का स्टूडेंट हूँ, तो मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन hindi literature से किया, परास्नातक।
अच्छा वाह क्या बात।
तो उस दौरान मैं hindi में कविताएं लिखने लगा और hindi कवि सम्मेलन के मंचों पे सक्रिय हो गया। देश के जितने बड़े नाम हैं सबके साथ कवि सम्मेलनों में जाना, सुरेंद्र शर्मा जी, हरिओम पवार, kumarvishwas और ये सब सारे लोग जो कवि सम्मेलनों में बड़े नाम थे उनके साथ कवि सम्मेलनों में जाता था।
हम्म।
फिर वहाँ की दुनिया में एक ठीक ठाक नाम बना लिया, थोड़े पैसे आने लगे।
नाम अपना भी बना लिया। ठीक है।
तो परिवार को लगा कि नहीं ठीक है, अब अपनी मर्ज़ी का कर रहा है तो कर रहा है।
सही बात। लास्ट कब गए थे आप Allahabad University?
मैं 2008 में मैंने पास आउट किया।
नहीं, उसके बाद कभी ऐसा जाने का मौका मिला?
नहीं, हाँ, जाना तो रहा, खूब जाना रहा। मैंने जर्नलिज्म का डिप्लोमा किया वहाँ से, हाँ वापस से, और उसके बाद जो है लगाव तो
वापस से। बट ऐसे पॉलिटिक्स में आने के बाद कभी ऐसा मौका पड़ा कि कभी जाके बस भले ही आधे घंटे के लिए पंद्रह मिनट के लिए जाके बस वो गलियों को देख के आए कि अरे यार।
नहीं, अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने के बाद एक बार इलाहाबाद गया था, चूँकि एक, एक प्रोग्राम वहाँ होता है, आ, हमारे कुछ साथी हैं जो विकलांग बच्चियों की शादी करवाते हैं, तो वो एक बहुत अच्छा काम है, तो उससे मैं बहुत शुरुआती दिनों से जुड़ा हुआ हूँ।
अरे वाह। ओके।
तो अब तक 200 से ज़्यादा विकलांग बच्चे बच्चियों की शादी हम तमाम दोस्त करवा चुके हैं।
वाह।
यक्षी नारायण यादव जी हैं, वो उसको लीड करते हैं। तो उस कार्यक्रम में इस साल मैं गया तो वो सारी गलियाँ, वो चौबारे सब याद आए।
क्या बात। नाम बदल गया है लेकिन शहर का।
हाँ।